एक आसान और टेस्टी मिठाई का रेसिपी मैं आज आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ। ये है सूजी से बनी हुई मिठाई। बनाने के लिए आसान है और खाने के लिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। आप इसको देख सकते हो, बहुत सॉफ्ट बनी है और अंदर भी स्टफिंग इसका है रेड कलर में। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
अगर आप मेरे channel पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे channel को subscribe करें और राइट साइड में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन बेल का ऑन करें। फिर मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगी वो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन के रूप में पहुँच जाएगा।
एक कढ़ाई में मैंने एक लीटर दूध ले लिया है गर्म करने के लिए। दूध में अभी उबलना शुरू हो रहा है, आप देख सकते हैं दूध के ऊपर बबल्स आने लगा है। इसमें हम डालेंगे तीन टेबलस्पून शक्कर। शक्कर की मात्रा आप आपकी टेस्ट के हिसाब से थोड़ा ज़्यादा या थोड़ा कम भी कर सकते हो। शक्कर को दूध में डाल के मिला देंगे। दूध को अभी उबाल के हमको आधा करना है, मतलब एक लीटर दूध को आधा लीटर तक होने तक हमको उबालना है। दूध को उबालने के टाइम थोड़ा सावधानी से उबालिएगा और बिल्कुल छोड़ न देना, बीच बीच में इसको चलाते रहना, नहीं तो नीचे से दूध कढ़ाई में लग के जल सकता है और फिर जो मिठाई हम बनाएंगे उसका फ्लेवर ही चेंज हो जाएगा। आप देख सकते हो अभी दूध आधा हो चुका है, एक लीटर दूध आधा लीटर दूध हो चुका है और इसको उबालना नहीं है। इसमें अभी हम फ्लेवर ऐड करेंगे हाफ टी स्पून इलायची पाउडर, उसके साथ ले लेंगे कुछ केसर, दस पंद्रह धागे केसर का डालेंगे। केसर की धागे से ही मिठाई का जो फ्लेवर है बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। एक बार दूध को मिला देंगे और फ्लेम को बंद कर देंगे। एक कढ़ाई में थोड़ा सा घी ले लेंगे, करीबन एक टीस्पून। घी को पहले मेल्ट होने देंगे, फिर इसमें डालेंगे एक कटोरी रवा या सूजी। ये बारीक वाला सूजी है। आपके पास अगर मोटा वाला सूजी हो तो आप उसको ब्लेंड करके बारीक कर सकते हो। अच्छी तरीके से इसको भून लेंगे, ज़्यादा घी नहीं डालना है। बस एक टीस्पून में एक कटोरी सूजी मैंने लिया है। जब तक ये जो रवा है इसका कलर चेंज होके हल्का गोल्डन ब्राउन कलर ना हो जाता तब तक भूनना है और इस तरीके से मिलाते हुए भूनना है, स्लो फ्लेम में नहीं तो स्लो मीडियम फ्लेम में। अभी रवा का कलर चेंज हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो इसमें हम ऐड करेंगे दो कटोरी दूध। एक कटोरी रवा के लिए मैं ले रही हूँ दो कटोरी दूध। फ्लेम को मैंने स्लो कर दी है। दूध डालने के टाइम लगातार रवा को मिलाते हुए दूध डालना है। इस तरीके से मिलाने से रवा जो है दूध के साथ अच्छे से घुल जाएगा। हाई ना करें इस टाइम फ्लेम को, स्लो मीडियम ही रखें और लगातार चलाते हुए इसको हम गाढ़ा करेंगे। टू टेबल स्पून यहाँ मैं ले रही हूँ शक्कर।
मिलाते हुए ये जो रवा है उसको गाढ़ा करना है। जिस तरीके से हलवा बनता है उसी तरीके से और उसी कंसिस्टेंसी तक आने तक। ये वाला जो मिठाई है खाने के लिए बहुत ज़्यादा टेस्टी है। जैसे रसमलाई वगैरह हम खाते हैं या उड़ीसा का फेमस रसावली जिस तरीके से बनता है उसी तरीके से सूजी में तो हम बनाएंगे उसका जो मेन मिठाई और रसा के लिए हम यूज़ करेंगे गाढ़ा वाला दूध को। मिठाई के लिए जो मिक्स हम बना रहे हैं अभी ठीक कंसिस्टेंसी में आ चुका है, आप देख सकते हैं। इसको ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है, नहीं तो ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। अगर ज़्यादा पतला हो गया जब इसको हम फ्राई करेंगे वो ज़्यादा ऑयल को सोक कर लेगा, गाढ़ा अगर हुआ तो सॉफ्ट नहीं बनेगा। मिठाई का डो को अभी हम कवर कर लेंगे और 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट हो चुका है, डो अभी गुनगुना है। एक थाली में थोड़ा सा घी लगा के उसको ग्रीस कर लेंगे, क्योंकि मिठाई का जो मिक्स है, रवा मिक्स है, इसमें लेके उसको गूंदना है। अगर घी से हम ग्रीस नहीं किए तो मिठाई मिक्स इसमें चिपक जाएगा, फिर गूंदने के लिए आसान नहीं होगा। अभी हम ले लेंगे रवा वाला डो को, हाथों में थोड़ा सा फैला देंगे। रवा वाला मिक्स जब गुनगुना हो तभी इसको गूंदना है। अगर ज़्यादा ठंडा हो गया फिर ये आसानी से गूंदा नहीं जाएगा और मिठाई सॉफ्ट नहीं बनेगा। इस तरीके से पहले फैला देंगे हाथ में। अगर आपको लगे ये जो रवा मिक्स ज़्यादा स्ट्रांग हो गया है तो आप हल्का सा गुनगुना दूध इसमें डाल के भी इसको गूंद सकते हैं। हाथों में थोड़ा सा घी लगा के ले लेंगे और इसको गूंदेंगे। बस जिस तरीके से मिठाई बनाते हैं हम रसगुल्ला के लिए छेना को हम करते हैं उसी तरीके से इसको करना है हाथ में। कम से कम दो से तीन मिनट तक गूंद लेंगे। इसमें डालेंगे चुटकी भर खाने का सोडा। ज़्यादा सोडा ना डालें, अगर ज़्यादा सोडा हो गया जब हम फ्राई करेंगे तो ये जो मिठाई है शेप में नहीं आएगा और तेल में खुल सकता है, इसलिए ज़्यादा सोडा ना डालें और सोडा को स्किप भी मत करें, चुटकी भर डालें। चुटकी भर डालने से ये सॉफ्ट होता है और इसके अंदर तक रसा अच्छे से जाता है। फिर एक बार सारी चीज़ को मिक्स करते हुए हम गूंद लेंगे। दो मिनट गूंदने के बाद अभी रवा का मिक्स जो है परफेक्ट कंसिस्टेंसी में आ चुका है। थोड़ा सा रवा मिक्स हम ले लेंगे, इसमें हम स्टफिंग बना के तैयार करेंगे। तो रवा मिक्स में जो स्टफिंग हम यूज़ करेंगे उसमें हम फ्लेवर मिलाएंगे और ड्राई फ्रूट्स मिलाएंगे। कुछ किशमिश मैंने ले लिया है और बड़ा वाला साइज किशमिश है ये, उसको मैंने कट करके रखा था आधा आधा करके, उसके साथ कुछ बादाम भी ले लिया है। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल हो आप उसको ले सकते हो।
अब इसमें हम मिलाएंगे फ्लेवर के लिए मिक्स फ्रूट क्रश। ज़्यादा ना मिलाएं, थोड़ा सा मिलाना है, क्योंकि ज़्यादा मिलाने से अंदर जो स्टफिंग है थोड़ा पतला हो जाएगा, फिर बाद में ये खुल सकता है ऑयल में। अच्छे से इसको मिला देंगे। स्टफिंग में डालेंगे एक दो बूंद रेड फूड कलर। कलर डालने से थोड़ा सा अच्छा दिखेगा हमारा स्वीट। सारे चीज़ को एक बार मिला देंगे। इसमें हमने मिक्स फ्रूट का क्रश डाले और मिक्स फ्रूट का जो क्रश रहता है उसका कलर रहता है रेड कलर, इसलिए मैंने रेड फूड कलर डाला है। स्टफिंग को और एक प्लेट में मैं ले रही हूँ, क्योंकि ये प्लेट में जगह छोटा पड़ रहा है, जगह नहीं हो रहा है गूंदने के लिए। अभी हम अच्छे से इसको गूंद सकते हैं। अब जो भी फ्लेवर लो चलेगा स्टफिंग के लिए, लेकिन उसी फ्लेवर का कलर ज़रूर डालना। जैसे कि अगर आप पाइनएप्पल फ्लेवर क्रश डालते हो तो येलो कलर डालना है आपको। तो स्टफिंग अभी हमारा तैयार हो गया है। छोटा छोटा गोला करके रख लेंगे, स्टफिंग को भाग कर देंगे, ताकि जब हम मिठाई बनाएं हमको आसान हो स्टफिंग देने के लिए। पहले से अगर हम सब कुछ तैयार करके रखते हैं तो फटाफट हम बना सकते हैं शेप में मिठाई को। रवा का मिक्स में छोटा छोटा गोला बना देंगे मिठाई को शेप देने के लिए। इस तरीके से हाथ में लेके उसको राउंड शेप देंगे, बीच में एक होल करेंगे, कटोरी जैसा थोड़ा शेप देके बीच में स्टफिंग दे देंगे और चारों तरफ से इसको बंद करेंगे। आपकी पसंद के मुताबिक ये जो स्वीट है थोड़ा साइज में बड़ा या थोड़ा कम कर सकते हो। मैं तो मीडियम साइज बना रही हूँ। साइड को मैंने बंद कर दिए, हाथ में फिर से राउंड शेप दे देंगे। ध्यान रखिए एक चीज़ का, जैसे ऊपर कुछ क्रैक ना रहे, क्रैक रहने से वो बाद में ऑयल में खुल सकता है। हाथ में थोड़ा सा अभी प्रेस करके इसको चपटा कर देंगे, ज़्यादा नहीं करना है, बस थोड़ा सा, जैसे रसमलाई वगैरह होता है उसी तरीके से शेप देना है। आप देख सकते हो सारे के सारे जो रवा का डो है इस तरीके से पहले हम बना के तैयार कर देंगे। दस मैंने बना दिए, आप देख सकते हो। बाकी को बाद में बना के सेकेंड बार जब ऑयल में फ्राई करेंगे तभी डालेंगे। और इसको ना अच्छे से गूंद के कवर करके रखना है। अगर ऐसे ही छोड़ दिए तो ये थोड़ा सा स्ट्रांग हो जाएगा, फिर स्वीट का शेप नहीं आएगा। इसको अभी हम फ्राइंग के लिए ले लेंगे।
फ्राई करने के लिए रिफाइंड ऑयल को मैंने गरम किया है। ये हल्का गुनगुना है। बस गुनगुना ऑयल में ही हमको फ्राई करना है। ऑयल को ज़्यादा नहीं गर्म करना है। जिस तरीके से गुलाब जामुन को हम तलते हैं, बस उसी तरीके से। थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन अंदर तक अच्छे से फ्राई होके तैयार होता है। अगर फ्लेम को हम हाई कर दिए तो ऑयल भी गर्म हो जाएगा। फिर हम जब ये वाला मिठाई का मिक्स में जो हम बनाए हैं शेप उसको डालेंगे, उसका ऊपर का जो भाग है जल्दी से डार्क हो जाएगा और अंदर तक अच्छे से फ्राई नहीं होगा। फिर बाद में ये कच्चा लग सकता है। इसलिए गुनगुना ऑयल में इसको डालना है और चार से पाँच मिनट तक तलना है। और पहले से इसमें कलची बिल्कुल नहीं लगाना है, थोड़ा सा छोड़ देंगे इसको हम। एक डेढ़ मिनट के बाद इसको पलटाएँगे। नहीं तो कलची अगर इसमें हम लगाते हैं फटाफट तो साइड का जो हिस्सा है टूट सकता है, फिर इसका शेप में गड़बड़ हो जाएगा और ये तेल में खुलने का चांसेस भी रहता है। कढ़ाई को साइड से थोड़ा सा हिलाते हुए हम इसको कुक करेंगे थोड़ा टाइम, बस इस तरीके से। ऑयल में डालते हुए मिठाई को एक डेढ़ मिनट तो हो चुका है, अभी हम इसका साइड चेंज कर लेंगे। ये जो स्वीट है, खाने के लिए जितना टेस्टी है, एक कप बस सूजी में मैंने बना रही हूँ, उसका क्वांटिटी भी ज़्यादा हो जाता है, एक लीटर दूध और एक कप सूजी में। कम से कम एक किलो के ऊपर मिठाई बन के तैयार हो जाता है और खाने के लिए भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है और आप आपकी पसंद के मुताबिक इसमें स्टफिंग भी भर सकते हो। मैंने तो उसी रवा मिक्स में ड्राई फ्रूट्स डाल के और फ्लेवर डाल के स्टफिंग किया है, आप चाहे तो मावा का स्टफिंग भी इसमें डाल सकते हो। फ्राई करते हुए स्वीट को साढ़े चार से पाँच मिनट हो चुका है और इसका कलर भी चेंज हो चुका है। अब हम इसको ऑयल से निकाल के सीधा हम गाढ़ा वाला दूध में डालेंगे। और ये जो दूध है गुनगुना है हल्का, ज़्यादा गर्म दूध में ना डालें, नहीं तो ऊपर का हिस्सा जो है ना वो पतला दिखेगा, अजीब तरीके से स्वीट दिखेगा बाद में। हल्का गुनगुना में इसको डालेंगे और आधा घंटे तक ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि अच्छे से स्वीट के अंदर तक गाढ़ा दूध चला जाए। आधा घंटे के ऊपर हो चुका है। आप देख सकते हो गाढ़ा वाला दूध और भी गाढ़ा हो चुका है और स्वीट भी जो है नीचे तक जा चुका है। अभी हम चेक करेंगे स्पून में कट करके, बहुत सॉफ्ट बनी हुई है और अंदर तक गया है ये जो गाढ़ा वाला दूध। आप देख सकते हो स्टफिंग का कलर भी अच्छा आया है। तो आप भी एक बार इस तरीके से सूजी में मिठाई बनाइए, देखना बहुत टेस्टी बनेगा। रेसिपी के बारे में आपके मन में जो भी क्वेश्चन है कमेंट सेक्शन में शेयर करें। इस तरीके की बहुत सारी नई नई रेसिपी के लिए मेरे channel को सब्सक्राइब करें और राइट साइड में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करने से मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगी वो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन के रूप में पहुंच जाएगा।